गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं हूं Amit Tiwari और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel focus on physics. बच्चों, आज हम चैप्टर 2 से रिलेटेड MCQ का पार्ट 3 हिंदी मीडियम में लेकर के आए हुए हैं। इसके पहले ऑलरेडी दो MCQ का लेक्चर अपलोड हो चुका है, वहां से आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास को। क्वेश्चन नंबर 31 से। 31 नंबर क्वेश्चन है कि यदि एक पॉजिटिव आवेश को निम्न विभव से उच्च विभव क्षेत्र की ओर ले जाया जाता है तो विद्युत स्थितिज ऊर्जा ऑप्शन ए बढ़ता है, ऑप्शन बी घटता है, ऑप्शन सी समान रहता है और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान से समझिएगा कि एक पॉजिटिव चार्ज है जिसको लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ ले जाया जाता है तो उसके विद्युत स्थितिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन होगा। तो बच्चों हमारा ऑप्शन ए सही होगा, बढ़ता है, यानी कि विद्युत स्थितिज ऊर्जा बढ़ जाता है। नेक्स्ट 32 नंबर क्वेश्चन, दिए गए चित्र में ए और बी के बीच का समतुल्य धारिता ज्ञात करें। Option A 6 farad, option B 9 farad, option C 18 farad और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों जो फिगर दिया गया है उसमें तीन संधारित्र जुड़े हुए हैं। ऊपर के जो दोनों संधारित्र हैं वो सीरीज में है, तो उसके लिए one by six plus one by six कर लेंगे, आ जाएगा टू बाई सिक्स और लास्ट में चेंज कर देंगे तो सिक्स बाई टू हो जाएगा, यानी कि थ्री और नीचे वाला सिक्स, सिक्स और थ्री नाइन फैराड हो जाएगा, यानी कि हमारा ऑप्शन बी सही होगा, nine farad. Next question number 33, तीन संधारित्र जिनमें प्रत्येक की धारिता सी है श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, उनकी तुल्य धारिता है। Option A three C, option B three by C, option C C by three और ऑप्शन डी वन by three C. जब संधारित्र को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो one by C one plus one by C two plus one by C three हो जाएगा, यानी कि one by C plus one by C plus one by C means three by C और लास्ट में चेंज कर देंगे सी बाई थ्री हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी सही होगा, सी बाई थ्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34, एक छोटे विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत विभव समानुपाती होते हैं। हमारे ऑप्शंस हैं option A R, option B one by R, option C one by R square और option D one by R cube. तो बच्चों एक छोटे विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत विभव निकालने के लिए फॉर्मूला यूज किया जाता है केपी बाई आर स्क्वायर. तो हमारा ऑप्शन सी सही होगा, वन बाई आर स्क्वायर. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 35 नंबर, पांच माइक्रोफराड की धारिता प्राप्त करने के लिए दो माइक्रोफराड वाले कितने संधारित्र की आवश्यकता होगी? Option A four, option B three, option C five और ऑप्शन डी सिक्स। तो बच्चों पांच माइक्रोफराड की धारिता प्राप्त करने के लिए दो माइक्रोफराड वाले संधारित्र को दिए गए फिगर के अनुसार से अगर एडजस्ट कर दिया जाए, सजा दिया जाए, तो हमारा आंसर पांच माइक्रोफराड आ जाएगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे आप तब पांच माइक्रोफराड हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितने संधारित्र हैं, चार हैं। तो हमारे ऑप्शन ए सही होंगे, चार। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 36, अधिकतम धारिता प्राप्त करने के लिए संधारित्र को जुड़ा होना चाहिए। ऑप्शन ए श्रेणी क्रम में, ऑप्शन बी समानांतर क्रम में, ऑप्शन सी मिश्रित क्रम में और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों जब भी अधिकतम धारिता प्राप्त करना हो तो संधारित्र को समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है, यानी कि हमारा ऑप्शन बी सही होगा, समानांतर क्रम में। क्वेश्चन नंबर 37, अगर समान विद्युत क्षेत्र जेड अक्ष के अनुदिश हो तो समविभव पृष्ठ होंगे। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए एक्स वाई समतल के अनुरूप, ऑप्शन बी वाई जेड समतल के अनुरूप, ऑप्शन सी जेड एक्स समतल के अनुरूप और ऑप्शन डी सभी।
बच्चों, अगर समान विद्युत क्षेत्र जेड अक्ष के अनुदिश हो तो समविभव पृष्ठ एक्स वाई समतल के अनुरूप होंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि विद्युत क्षेत्र और समविभव पृष्ठ एक दूसरे के लंबवत होते हैं, और ये भी जानते हैं कि एक्स वाई और जेड भी लंबवत होते हैं एक दूसरे के। तो अगर विद्युत क्षेत्र जेड अक्ष पर है तो समविभव पृष्ठ एक्स वाई अक्ष पर होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38। एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे इलेक्ट्रॉन की ओर ले जाने पर निकाय की विद्युत स्थितिज ऊर्जा, ऑप्शन ए घटती है, ऑप्शन बी बढ़ती है, ऑप्शन सी समान रहती है और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बच्चों, जब भी एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे इलेक्ट्रॉन के समीप लाया जाता है तो विद्युत स्थितिज ऊर्जा का मान बढ़ जाता है, यानी कि हमारा ऑप्शन बी सही होगा, बढ़ती है। और जब दूर ले जाएंगे तब विद्युत स्थितिज ऊर्जा घटने लग जाएंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39 की तरफ। दो विभिन्न त्रिज्या वाले गोले को समान आवेश दिए जाते हैं तो विद्युत विभव, हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए छोटे गोले पर अधिक होगा, ऑप्शन बी बड़े गोले पर अधिक होगा, ऑप्शन सी दोनों गोलों पर समान होंगे और ऑप्शन डी दोनों गोलों पर शून्य होंगे। तो हमारा ऑप्शन ए सही होगा, छोटे गोले पर अधिक होगा। जब भी दो विभिन्न त्रिज्या वाले गोलों को समान आवेश दिए जाते हैं तो जो छोटा गोला होगा उस पर विद्युत विभव का मान अधिक होगा। क्वेश्चन नंबर 40, यदि संधारित्र के प्लेटों के बीच एक धातु की छड़ को डाल दिया जाए तो इसकी धारिता होगी। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए शून्य, ऑप्शन बी अनंत, ऑप्शन सी ऋणात्मक और ऑप्शन डी धनात्मक। तो बाबू, जब भी संधारित्र के प्लेटों के बीच एक धातु की छड़ को डाला जाता है तो उसकी धारिता का मान अनंत हो जाता है, यानी कि हमारा ऑप्शन बी सही होगा, अनंत। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ।
41 नंबर क्वेश्चन है कि जब संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो प्रत्येक संधारित्र में समान होंगे। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए विद्युत विभव, ऑप्शन बी विद्युत आवेश, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बच्चों, जब संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो प्रत्येक संधारित्र में विद्युत आवेश समान होते हैं, यानी कि हमारा ऑप्शन बी सही होगा, विद्युत आवेश। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 42, 42 नंबर क्वेश्चन है, जब संधारित्रों को समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो प्रत्येक संधारित्र में समान होंगे। ऑप्शन है ऑप्शन ए विद्युत विभव, ऑप्शन बी विद्युत आवेश, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों, जब संधारित्रों को समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो प्रत्येक संधारित्र में विद्युत विभव समान होते हैं, यानी कि हमारा ऑप्शन ए सही होगा, विद्युत विभव, और विद्युत आवेश जो होता है वो असमान होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43। तापमान बढ़ने पर परावैद्युतांक का मान। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए बढ़ता है, ऑप्शन बी घटता है, ऑप्शन सी समान रहता है, और ऑप्शन डी ऊपर के सभी। बच्चों, तापमान और परावैद्युतांक एक दूसरे के इनवर्सली होते हैं, यानी कि हमारा ऑप्शन बी सही होगा, घटता है। जब तापमान को बढ़ाया जाता है तो परावैद्युतांक का मान घट जाता है और तापमान को घटाने पर परावैद्युतांक का मान बढ़ जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44। सी क्षमता वाले दो संधारित्र समानांतर क्रम में जुड़े हैं, उनके समतुल्य धारिता होंगे। Option A two C, option B C, option C C by two और option D one by two C. जब भी सी क्षमता वाले दो संधारित्र को समानांतर क्रम में जोड़ा जाए तो फॉर्मूला यूज करेंगे C one plus C two, यानी कि C plus C means two C हो जाएगा। यानी कि हमारे ऑप्शन में ऑप्शन ए सही होंगे, टू सी। बढ़ते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45। चौसठ समरूप बूंदे जिनमें प्रत्येक की धारिता पांच माइक्रोफराड है, मिलकर एक बड़ा बूंद बनाते हैं, तो बड़े बूंद की धारिता होगी। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए एक सौ चौसठ माइक्रोफराड, ऑप्शन बी 20 माइक्रोफराड, ऑप्शन सी 4 माइक्रोफराड और ऑप्शन डी 25 माइक्रोफराड। बच्चों, जब चौसठ समरूप बूंदे मिलकर के एक बूंद बनाते हो तो चौसठ समरूप बूंदों का आयतन एक बूंद के आयतन के बराबर हो जाएगा। यानी कि लिख सकते हैं four by three pi r cube equal to sixty four into four by three pi r cube. Solve करने पर r is equal to four r हो गया, यानी कि बड़े वाले का कैपेसिटी छोटे वाले के चार गुना के बराबर हो जाएगा। तो छोटे वाले का कैपेसिटी कितना है, पांच माइक्रोफराड, तो पांच में चार से गुना कर दें तो बड़े वाले का कैपेसिटी पता चल जाएगा, यानी कि पांच गुने चार बीस माइक्रोफराड हो जाएगा। यानी कि हमारा ऑप्शन बी सही होगा, बीस माइक्रोफराड। तो बच्चों रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए खुश रहिए, सुरक्षित रहिए और सबसे इंपॉर्टेंट पढ़ते रहिए। Thank you, thank you so much Babu.